पहली जो बात आपने बोली थी आ, कि पढ़ो ऐसे, पढ़ने के बाद तुम्हें ये अच्छा लगने लगे कि कुछ गेन किया है।
हम्म,
जो ये अच्छे लगने वाली फील है ना, यही अगले दिन तुम्हें किताब उठाने पे मजबूर करेगी।
हाँ सर।
और ऐसी चीज कोई आप चाहते हो बताना चाहो स्टूडेंट को, जो आपकी चीज आपकी तैयारी में जो आपने फॉलो करी, तो आप बिल्कुल बता सकते हो कि कुछ आदतें जो I think सब में होनी चाहिए।
इसमें सर मैं हाँ सर।
एक तो ये वाली आदतें जो इन्होंने बताई है कि भाई ऑप्शन रखो, अगर एक चीज से बोर हो रही है, जैसे मैं हमेशा तैयारी के दौरान भी कहता हूँ या कि भाई आप पूरे दिन अगर रिवीजन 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 करते करते रह रहे हो तो थोड़ी देर क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो ताकि डाइवर्ट हो जाए मन थोड़ा, दो तीन ऑप्शन में बांट लो अपने आप को। अगर बुक पढ़ रहे हो, जैसे कितनी अच्छी बात है कि अगर बुक पढ़ते हुए हो गया तो आ, कोई नोट्स पढ़ लिए या यूट्यूब पे कुछ देख लिया। सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से PW IIT JAM CSIR NET YouTube channel पर। सभी लोगों को नमस्कार। और आज का ये एक जो सेशन है ये थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा खास है। हमारे साथ कोई जुड़ा है, उनसे हम बातचीत करेंगे। CSIR NET दिसंबर 2023 केमिकल साइंसेज में इन्होंने बहुत अच्छा स्कोर किया है। ऑल इंडिया रैंक 48 JRF में इन्होंने क्वालिफाई किया है। इनका नाम है मिस्टर गजानन। इनसे हम बातचीत करेंगे, इनकी जर्नी के बारे में जानेंगे और जो इनके एक्सपीरियंस है, इनकी नॉलेज तो पढ़ने से ही आएगी है ना, जो इन्होंने गेन किया है, बट जो इनके एक्सपीरियंसेस रहे हैं एग्जाम के ड्यूरेशन, इन्होंने क्या तरीके फील किए हैं और क्या इनको हेल्प किया है, वो सारी बातें बेसिक आराम से जानेंगे। किसी और के एक्सपीरियंस से भी हम सीख सकते हैं, किसी और की गलतियों से भी सीख सकते हैं। कुछ छोटी मोटी चीज़ें जो हम जानना चाहेंगे कि ये गलतियों से हम बचें या ये चीज़ करें तो ये ज़्यादा फायदा होगा, वो सारी बातें हम यहाँ पर करेंगे। सभी लोग आराम से सुन सकते हैं, चाहे वो IIT JAM हो, चाहे गेट हो, चाहे वो CSIR NET देने वाले हो, आराम से सुनो, क्योंकि एक पेपर देना अपने आप में एक एक्सपीरियंस है, पेपर में बैठना अपने आप में अनुभव है और पेपर को क्वालिफाई करना एक अपने आप में एक अनुभव होता है, चाहे वो कोई भी पेपर हो। सो हाय गजानन, कैसे हो आप? आ, बहुत अच्छा लग रहा है आपसे मिलकर।
नमस्कार सर। बढ़िया। हाँ सर, मुझे भी।
नमस्कार जी, नमस्कार। फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन आपको बहुत बहुत, आपने बहुत अच्छा स्कोर किया है इस बार। कट ऑफ भी काफ़ी ज़्यादा रही है केमिकल साइंस की और उसमें आपकी 48 रैंक होना JRF में एक बहुत अच्छी रैंक है और मैं आपको बधाई देता हूँ। आपकी जो भी आगे जर्नी है, आप चाहे अब पीएचडी के सोचना चाहते हो, वो सब हम बात कर रहे हैं, वो जर्नी में बहुत सारी बेस्ट विशेज है। सो, कैसा लग रहा है आपको, आप अपने रिजल्ट से सेटिस्फाइड हो कि हाँ भाई बहुत अच्छा आया है, आपकी मेहनत सफल हुई?
सर मेरे एक्सपेक्टेशन के आगे निकल गया रिजल्ट।
अच्छा, चलिए क्या बात है।
हाँ। कोई
आ, तो अपन शुरू से शुरू करते हैं कि कहाँ से आपने बीएससी करी है, एमएससी कहाँ से करी है और तैयारी नेट की कहाँ से शुरू करने, मतलब कि पहला स्टेप क्या था इस तैयारी को शुरू करने का, इससे पहले कोई और कॉम्पिटिटिव आपने दिया है या नहीं, उसके बारे में थोड़ी सी बिल्कुल शुरुआत से बातचीत करते हैं अपन।
सर सर मैंने बीएससी का एजुकेशन मेरा अ, वसमत से हुआ है, हिंगोली जिले से, और अ, बहिर्जी कॉलेज से।
अच्छा, ठीक है।
और मेरा एमएससी का अ, जो पढ़ाई है वो नांदेड़ यूनिवर्सिटी से हुई है।
ठीक है।
ओके। तो वैसे नेट के बारे में मैं तो मेरा कुछ ख्याल नहीं था कि मैं नेट करूँ वगैरह। मैं कंपनी में इंटरव्यू वगैरह देने के लिए गया था।
ठीक है। टीचिंग के लिए या फिर अ, वैसे?
नहीं नहीं नहीं, कंपनी, डायरेक्ट जॉब।
अच्छा। अ, ठीक है।
हाँ। हाँ। तो फिर अ, ऐसा कोई रूट नहीं था मेरा, और वहाँ पे मैं डिसलेक्ट हो गया। और बाद में मैंने कोचिंग में भी ट्राई किया, वहाँ पे भी डिसलेक्ट हो गया।
ठीक है।
और बाद में बहुत जगह पे डिसलेक्ट होने के बाद मैंने ऐसा एक ठान लिया कि नहीं, अब केमिस्ट्री को स्ट्रांग करूँगा।
ठीक है। तो कैसे अ, फिर आपने पढ़ाई शुरू करी?
हाँ। तो हाँ, तो एक अ, गुरु पूर्णिमा का दिन था। उस दिन मैं बहुत फ्रस्ट्रेटेड था कि नहीं गड़े, मेरे को इतने रिजेक्शन आ रहे, इतने रिजेक्शन मैंने आ, मेरे लाइफ में उतने रिजेक्शन नहीं देखे थे।
हाँ।
जयंती को एग्जाम था और शिव जयंती को रिजल्ट था।
अच्छा। <laughs>
और आज मेरा रिजल्ट आप तो सुन।
चलिए, बहुत बहुत अच्छी बात है ना, बहुत सारी शुभकामनाएँ। और देखो यही होता है अ, इतनी सारी चीजें जब हमें अ, वही कहते हैं ना कि अगर कुछ मान लो नहीं भी अच्छा हो रहा है तो उसके बाद कुछ अच्छा लिखा हुआ है। और ऑब्वियसली मेहनत एक फेज में आपको करनी होगी, एक फेज में आपको करनी होगी किसी ना किसी टाइम के। अब क्योंकि आप निकाल चुके हो एग्जाम तो थोड़ा सा टेक्निकल बातें कर लेते हैं कि अ, जैसे बहुत सारी एक माइंडसेट होते हैं।
हाँ सर।
पहले तो मैं ये आपसे पूछना चाहूँगा, क्या ये सोच कि भाई मैं दो सब्जेक्ट, जैसे हम केमिकल साइंस वाले हैं, केमिस्ट्री वाले हैं, तो फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक, क्या ये सोच अ, आपने अपनाई या आपको लगता है ये एक सही है कि मैं दो ही कर जाऊँ और तीसरा ना करूँ? अ, मतलब इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक कर लिया, फिजिकल बिल्कुल छोड़ दिया, या ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कर लिया, फिज, अ, एक सब्जेक्ट पूरा छोड़ दिया, क्या इस तरीके से आपने अपनाया या फिर आपने सब कुछ पढ़ा और फिर सेलेक्टिव आप हुए बाद में?
हाँ सर। सर मैंने जब पढ़ाई चालू की थी तो अ, मेरा मन था सब कुछ पढ़ लो, लेकिन अ, जो मुझे छह महीने के में JRF निकालने का है ये मैंने सोच लिया था।
ठीक है।
तो मेरे सीनियर ने मुझे रेकमेंड किया कि तू दो में ही क्रैक कर सकता है एग्जाम।
हम्म, ठीक है।
और अ, उन्होंने मुझे इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक रिकमेंड की। तो आज मेरा जो स्कोर है वो पूरा ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक के भरोसे है।
अच्छा फिर।
मैंने फिजिकल का एक चैप्टर भी नहीं किया था।
अच्छा फिर फिजिकल का एक चैप्टर भी नहीं किया, चलो भाई ये तो बहुत ही, मतलब बहुत ही अ,
हाँ सर। सिर्फ हाँ सर, मैंने और इनऑर्गेनिक के भी दो चैप्टर छोड़ दिए थे।
अच्छा।
हाँ, न्यूक्लियर केमिस्ट्री और मेन ब्लॉक।
अच्छा मैं, हाँ वो थोड़ा सा वास्ट होता है ना, बहुत ज्यादा वास्ट होता है। मतलब फिर उसके बाद आपकी जो बाकी होगी ऑर्गेनिक और आपकी जो बाकी इनऑर्गेनिक होगी वो वाकई में ही बहुत स्ट्रोंग होगी, बहुत स्ट्रोंग होगी, जिसमें आपने इतना अच्छा स्कोर किया है।
हाँ सर, वो हंड्रेड परसेंट। हाँ सर।
चलो बहुत अच्छी बात है।
वही सर।
और अ, एक चीज और ये जानना चाहूँगा कि अ, ये एग्जाम में आपने फील किया कि भाई रिवीजन थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है ना, मतलब चीज़ें अगर रिवाइज होती तो और ज़्यादा सही रहा हो।
हाँ सर।
रिवीजन करने के लिए आप क्या करते थे, मतलब एग्जाम से थोड़े दिन पहले क्या किस तरीके से रिवाइज करते थे?
सही सर। सर मैं बताऊँ तो अ, मेरा मेन प्लस पॉइंट यही है कि मैंने रिवीजन ज्यादा किए। मेरे हर एक नोट्स के चौदह, हाँ चौदह से पंद्रह रिवीजन हो गए।
हाँ, ऑब्वियसली। क्या बात है।
और हाँ सर, मैंने फर्स्ट टाइम का चालू किया तो मेरे को एक चैप्टर को दस पंद्रह दिन लगते थे।
ठीक है।
हाँ तो वो अम, बाद में अगर उसी चैप्टर का रिवीजन करना बैठो तो दो तीन दिन में हो जाता था, बाद में एक दिन में हो जाता था, और बाद में एक घंटे में हो जाता था।
बिल्कुल आगे फिर हम्म,
और मैंने हर बार टेस्ट अगर देने का है तो टेस्ट से पहले मैं अ, जरूरी अ, ये देता था, पूरा रिवीजन कर लेता था, बाद में ही टेस्ट देता था, पहले टेस्ट नहीं देता था।
ठीक है। तो ये तो मतलब रिवीजन भाई रहता है, तो जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं, जैसे अभी IIT JAM का भी पेपर हुआ है, IIT JAM में भी यही देखा गया।
हाँ।
<clears throat> बाद में बच्चे बाहर आके बोल रहे थे कि अगर नोट्स भी अच्छे से रिवाइज कर लिए होते तो भी बहुत अच्छी चीज़ें हो जाती है।
हम्म हम्म,
तो इसलिए रिवीजन इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। दूसरी चीज अ, अगर जैसे प्रैक्टिस आपने प्रैक्टिस करने के लिए पीवाईक्यूज या किन चीज़ों को आप किस तरीके से करते थे, या फिर आप अपने नोट्स पर ही ज़्यादा ऑक्यूपाइड थे या बुक्स के ऊपर, क्या क्या फॉलो किया आपने, बुक्स कौन सी फॉलो करी आपने?
हाँ sir. Okay sir. Sir mainly मेरा प्लस पॉइंट था, मैं कभी भी पढ़ने बैठता था तो पेन और पेपर साथ में रखता था।
बहुत अच्छी चीज़ है, हाँ।
बुक, हाँ सर, बुक पढ़ते वक्त मैं ऐसा रफ में लिखता था, लेकिन अ, पूरा लिखते जाता था। ड्राइंग बनाओ या गंदी निकालो, लेकिन मैं वो लिखता था।
ठीक है, अच्छी बात है भाई।
हाँ। और सर मैंने अ, पढ़ने के लिए पहले क्लेडन चालू किया था, मेरे सीनियर ने रिकमेंड किए थे, तो मैंने प्ले- पहले क्लेडन पूरा कंप्लीट कर दिया।
डेफिनेटली।
और बाद में अजय कुमार अ, पढ़ लिया।
ठीक है।
और बाद में मैंने अ, ये दो तीन बुक पढ़ लिए, बाद में मैंने लास्ट के दो महीने पढ़ाई बंद की थी सर।
अच्छा बुक्स, हाँ मतलब बुक्स वगैरह ये सब बंद किए।
हाँ सर, प- पहले चार महीने मैंने बुक्स और स्टडी मटेरियल बाकी सब कुछ देख लिया था। मेरा मेरा स्पेशल खुद के नोट्स मैंने बनाए थे।
अच्छा। अच्छा। ठीक है ये।
हाँ, चार महीने में मैंने ये सब कर दिया।
अच्छा।
हाँ सर। और लास्ट के जो दो दो महीने थे उसमें मैंने सिर्फ टेस्ट सीरीज, टोटल पीवाईक्यूज, और उसी पीवाईक्यू को मैं दो दो तीन तीन बार देखता था।
हम्म। हम्म। फायदा तो मिलता है भाई, फायदा मिलता है क्वेश्चन देखने का, पीछे के क्वेश्चन देखने का।
क्योंकि अ, हाँ सर, बहुत मुझे वही ब- बहुत फायदा हुआ पीवाईक्यू। और मैं पूरे अब फिजिक्स वाला सर के जो टेस्ट सीरीज थे, वो मैंने मेरे दोस्त का सब्सक्रिप्शन लिया था, देवराज का, तो मैं उसके सब्सक्रिप्शन पे मैं टेस्ट देता था।
हम्म। अच्छा। अच्छा, वो नहीं देते थे टेस्ट?
<laughs> नहीं नहीं नहीं, वो एमएस में एडमिशन था उसका, तो कर नहीं पाया था।
ये भी है। अच्छा। चलो,
हाँ, तो सर ये टेस्ट सीरीज का मुझे बहुत फायदा हुआ सर।
हाँ जी। वो होता ही है भाई, है ना। क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन लगाने का फायदा है अल्टीमेटली एग्जाम में वो प्रेशर जो फील होता है वो अ, अगर हम क्वेश्चन थोड़े पहले देख के गए उसका फायदा तो होता ही है। और आपने अ, एक ऐसी चीज जो आपको अगर पूरी तैयारी की अगर हम बात करें जो आप चाहते हो कि भाई शुरू से लेकर एंड तक, क्योंकि नेट एक बड़ी चीज है, बड़ा सिलेबस है, है ना। बड़ा सिलेबस में ही लोग घबरा जाते हैं क्योंकि इसको पूरा मान के चलते हैं, पूरा करके जाना है, वो एक आखिर में समझ में आता है जो तैयारी करने शुरू में बच्चा आता है। जैसे हमारा बैच जब शुरू होता है तो बैच में बच्चे बहुत वोलेटाइल होते हैं, उनको ऐसा रहता है कि पहले ही दिन सब करा दो भाई, एक अक्षर सर छूटना नहीं चाहिए। तो इन लोगों के लिए जो पहली बार चीजें देख रहे हैं, इनके लिए आपको क्या सलाह होनी चाहिए कि थ्रू आउट अगर आप शुरू से लेकर एंड तक जा रहे हो, क्योंकि आप दे चुके हो, आप एक्सपीरियंस और आपने खुद से किया है सब।
हाँ ना सर।
खुद से करने का मतलब ये होता है कि आप दस गुना ज्यादा एक्सपीरियंस्ड हो, क्योंकि आपने खुद से चीजें ढूंढी, बनाए, नोट्स लिखे, वो बहुत ज्यादा एक मतलब तारीफ वाली बात है।
हाँ ना। हाँ
तो क्या आपकी एक सलाह रहेगी कि शुरू से लेकर एंड तक, जब तैयारी शुरू कर रहे हो और एंड तक, दो तीन चीजों को कंसिस्टेंट रखो, इस थॉट को कंसिस्टेंट रखो कि ये ऐसा होना है या इस चीजों को फॉलो करना है, क्या ऐसी स्ट्रेटेजी रहेगी जो आप बताना चाहोगे कि भाई ये हेल्प करेगी थ्रू आउट पहले दिन से एंड?
सर पहले तो मैं को
हाँ जी।
सर मेरा प- पहला तो एक यही कहना रहेगा कि एक दृढ़ निश्चय होना चाहिए कि मुझे करना ही करना है।
ठीक है, बिल्कुल।
हाँ, ये इस बार निकले या अगली बार निकले, मुझे तो JRF निकालना है। ये निश्चय परफेक्ट होना चाहिए पहले। ऐसा अम, दि- ये बात दिल पे दिल पे लेनी चाहिए, मेरा तो यही ख्याल है।
बिल्कुल। हाँ। ठीक है।
हाँ, तो और बाद में जब अ, पढ़ाई चालू करो तो अ, इसलिए पढ़ने का कि मुझे कुछ तो भी समझ आ रहा है, मुझ मैं कुछ तो भी गेन कर रहा हूँ, केमिस्ट्री मुझे समझ रही है, इससे खुशी मिले ना।
बहुत अच्छी बात है। हाँ।
हाँ सर, क्लेडन जब मैं स्टार्टिंग फेज में मैंने क्लेडन चालू किया था, और मुझे लगता है हर के अ, कोई बंदा अगर ऑर्गेनिक करना चाहता है तो क्लेडन स्टार्ट करे।
बहुत बहुत प्यारी बुक है, सही बात है।
हाँ, वो बुक अपने से बात करती है।
हम्म।
तो वो बुक पढ़ते हुए पढ़ते मुझे मानो केमिस्ट्री से प्यार हो गया।
क्या बात है।
पूरा बुक पढ़ लिया मैं। बाद में मुझे पता चला कि मैं केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री इतना समझ चुका हूँ कि कोई भी क्वेश्चन मैं छोड़ सकता हूँ, कोई भी।
हम्म।
मैंने फिर सर ऐसा इंटरेस्ट डेवलप हो गया, मैं कैरेक्टर नान्स ये बुक ऐसा इजीली हैंडल कर रहा था। मैं एक्सेप्शनल कैसे साइड को निकालता था।
हम्म।
ऑर्गेनिक का इस पैटर्न मैंने कवर किया। मैं हर बच्चे को यही बोलना चाहता हूँ कि क्लेडन जरूर पढ़े।
हाँ, डेफिनेटली।
और कैरेक्टर में कैरेक्टर में से जो प्रॉब्लम्स रहते हैं वो भी सॉल्व करके देखे।
हम्म।
दूसरा, अगर बुक में से पढ़ना चाहते हो तो इनऑर्गेनिक अजय कुमार ये बुक रिकमेंड करके रिकमेंड करूँगा मैं सर, जो कि सिंपल भी है और उसमें से बहुत कुछ समझ भी आता है।
सिंपल है, अंडरस्टैंडिंग। हाँ।
हाँ सर, और मेरा यही मानना रहा अ, हर बार कि वो अ, हम ज्यादा पोर्शन करने में अ, व्यस्त ना रहे।
हम्म।
भाई हर एकेडमी क्या करती है, एक पोर्शन ऐसा स्पेसिफिक दे देती है, लेकिन बच्चे क्या करते हैं, उतना ही पोर्शन हंड्रेड परसेंट नहीं करते। उसमें उनको डाउट रहता है, उसमें वो, वो कहाँ पे तो वे छोड़ देते हैं। लेकिन मेरा मानना है पोर्शन उतना ही सफिशिएंट है, सिर्फ उसको इतना ऐसा डिटेल में करने का चाहिए ना, कौन सा भी क्वेश्चन आने दो छोड़ सके।
हम्म। हम्म, सही बात है।
हाँ सर। तो अ, ये मुझे मेरी स्ट्रेटेजी तो यही रहेगी कि बुक्स फॉलो करने चाहिए। हर बुक्स में से लाइन टू लाइन पढ़ना, एक ही बुक पढ़ो लेकिन लाइन टू लाइन पूरा समझ के पढ़ो।
हम्म।
और दूसरी जो वीडियो मटेरियल्स रहते हैं, मैंने तो आपका यूट्यूब का जो वीडियो मटेरियल है मैं यूज करता था।
हम्म,
आपके जो वन शॉट वीडियो थे ना, वो मैं एंडिंग के लास्ट के दो महीने में अ, आपके इनऑर्गेनिक के वीडियो रहते थे, वो मैं यूज करता था
हाँ ठीक है।
वहाँ पे। हाँ, लास्ट के मंथ टू मंथ्स में मैं पूरे पेपर दे रहा था। पेपर के पहले मुझे रिवीजन मारना है तो नोट्स पढ़ने का तो मुझे बोरिंग हो जाता था, इसलिए मैं आपका यूट्यूब का वीडियो देखता था। वीडियो देखा, बाद में टेस्ट दिया।
हम्म।
और टेस्ट को मार्क कितने गिरे ऐसा छोड़ने देता था मैं, वो नोट डाउन करता था मेरे कौन से गलत आ गए, क्यों आ गए।
हम्म।
और मैं हर दिन मेरे जो कम मार्क गिरे वो कैलेंडर पे लिखता था और डेली देखता था कि नहीं गड़े मैं पढ़ रहा हूँ या नहीं। और मेरा लास्ट के एक महीने में ऐसा स्कोर आ रहा था, कौन सा भी टेस्ट दे दूँ ऑर्गेनिक का इनऑर्गेनिक का, मेरा स्कोर फिफ्टी अब फिफ्टी परसेंट अब ही आता था। तो एक एनर्जी डेवलप होगी। मेरा तो यही मानना रहेगा कि बुक्स और जो मटेरियल है, वीडियो मटेरियल और यूट्यूब का मटेरियल है, पूरी तरह से सब बच्चों को सब मिल जाएगा। लेकिन उन, उन, उन्होंने करना क्या चाहिए, हाँ उन्होंने करना क्या चाहिए, जो मटेरियल आप उनको मिल रहा है वो हंड्रेड परसेंट करना चाहिए, ना कि ऐसा कवर कर रहे बोल के नहीं करना।
हाँ डेफिनेटली। हाँ मतलब उस पर कोई डाउट नहीं रखना, अगर कर रहे हैं तो फिर पूरा करो, जहाँ भी कर रहे हो पूरा करो।
कंप्लीटली समझ करो। हाँ हाँ। और कोई कोई टॉपिक अगर समझ नहीं रहा तो डायरेक्ट छोड़ सकते हो, क्योंकि आप अपने पास बहुत सारे ऑप्शन है।
ये अच्छी बात है। हाँ
सिक्सटी में से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन निकालने के। हाँ सर, तो मैंने
ये तो अ, ये तो बहुत रहता है अ, कि सब टॉपिक करने का थोड़ा सा नीड नहीं है, अगर न- मतलब उस उस जैसे ये होता है ना कि एक टॉपिक ज्यादा समझ में आ गया तो उससे बाहर ही नहीं आ रहे हैं, उसी में लगे रहे हैं लगे रहे हैं लगे रहे हैं, उसमें ही बहुत सारा टाइम लगा दिया, ऐसा भी नहीं हो कि आगे ना हो।
हाँ हाँ सर। नहीं सर, नहीं सर।
और ऐसी चीज भी ना हो कि कोई कॉन्सेप्ट समझ ही नहीं आ रहा हो और फिर भी अ, उसमें उससे बच सकते हो तुम, क्योंकि ये पेपर ही ऐसा है, यहाँ पर ऑप्शन चीजें इतनी बड़ी बड़ी चीजें, तो एक ये प्लस अपन कह सकते हैं CSIR NET का कि थोड़ा सा तुम निकल सकते हो जहाँ समझ नहीं आ रहा।
हाँ हाँ ना सर। Right sir. हाँ सर। और मैं ये ये भी कहूँगा कि लास्ट के जो एक डेढ़ महीना रहता है ना, उस टाइम में डेढ़ महीने तक कम से कम नया चैप्टर ना लिया जाए पढ़ने को।
हाँ ये तो भाई बहुत सही बात है। हाँ वो कॉन्फिडेंस ही गिराएगी।
हाँ, उसके आ- पहले, हाँ उससे पहले अगर कितना पढ़ सकते तो पढ़ लो, बाद में नहीं पढ़ने का। बाद में सिर्फ रिवीजन, सिर्फ रिवीजन और टेस्ट।
बिल्कुल बिल्कुल।
और सर मैं एक,
और हाँ बिल्कुल बताइए।
आ, हाँ सर, मैं आ, ये बोल रहा था, नेट में जो पार्ट ए रहता है ना, बा- बहुत सारे बच्चे उसको इग्नोर कर देते, लेकिन मुझे उसका भी फायदा हो गया।
हाँ।
मेरा पहले से एप्टी अच्छा था।
कितने, कितना मार्क्स कितना रहा आपका? मार्क्स कितने हैं आपके?
एप्टी में मेरे तेरह तेरह मार्क्स थे सर।
और पार्ट बी में?
पार्ट बी में फोर्टी।
और सी में?
सेवेंटी।
सेवेंटी फोर्टी, ठीक है। एक सौ तेईस अराउंड आपके मार्क्स हैं। अच्छे मार्क्स है भाई, काफी अच्छे मार्क्स हैं।
हाँ सर।
आ, चलिए बहुत बढ़िया है भाई।
हाँ सर।
और ये जो कुछ बातें आपने बताई ना कि पहली जो बात आपने बोली थी आ, कि पढ़ो ऐसे, पढ़ने के बाद तुम्हें ये अच्छा लगने लगे कि कुछ गेन किया है, जो ये अच्छे लगने वाली फील है ना, यही अगले दिन तुम्हें किताब उठाने पे मजबूर करेगी।
हम्म, हाँ सर।
अगर तुम्हें काम लग रहा है कि यार ये काम है, तो फिर वो काम किसी दिन होगा और किसी दिन नहीं होगा।
हाँ सर।
अगर तुम्हें अच्छा फील हो रहा है कि हाँ भाई कुछ गेन हो रहा है, आगे और अच्छा अच्छा हो सकता है, तो वो मजा ही अलग है। ये बहुत अच्छी प्यारी बात थी कि बुक पढ़ो तो ऐसा पढ़ो कि तुम्हें लग रहा हो कि भाई, और जो पढ़ो वो पूरा पढ़ो, अगर तुम वीडियो भी देख रहे हो तो पूरी देखो।
हाँ सर। कुछ तो भी पढ़ रहा हूँ।
ये बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं, वाकई में आपने फॉलो करी है।
हाँ सर। हाँ।
और आपके एक्सपीरियंसेस मतलब ऐसे हैं कि कुछ अ, पाँच छह लोगों के एक्सपीरियंस है, क्योंकि जो खुद करता है वो ऑब्वियसली, क्योंकि एक टीचर किसी के साथ खड़ा है, एक मेंटर किसी के साथ खड़ा है, तो वो अपने एक्सपीरियंसेस, अपने अ, पुराने बच्चों के एक्सपीरियंसेस उसको दे रहा है, और जो खुद अकेला कर रहा है तो वो डेफिनेटली भाई सेल्फ स्टडी जो अगर कर रहा है, हाँ आपने जरूर बाद में देखा होगा वीडियोस वगैरह यूट्यूब पे, पर ये कम्प्लीटली आपकी मेहनत है भाई, इसको अ, बहुत सारा अ, इसके लिए तारीफ है आपके लिए और कॉन्ग्रेचुलेशन है।
हाँ सर। हाँ सर।
और ऐसी चीज कोई आप चाहते हो बताना चाहो स्टूडेंट को, जो आपकी चीज आपकी तैयारी में जो आपने फॉलो करी तो आप बिल्कुल बता सकते हो।
इसमें सर मैं, हाँ सर। सर मैं एक और दो तीन बात बताना चाहता हूँ। एक अ, मेरा सुबह उठने से अ, रात के सोने तक एक मेन रूल यह था कि मेरे लिए स्टडी के लिए ऑप्शन स्टडी था।
हम्म। हम्म।
हाँ। मैं सुबह उठा, नेम रिएक्शन लिया हाथ में, तो मैं दो दो तीन नेम रिएक्शन किया, तो उसके बाद मैं ऑप्शन क्या ढूंढ- ढूंढता था कि अब मैं अ, नहा के बुक पढ़ लूँ। बुक पढ़ के बोर हो गया तो मेरे मैं ऑप्शन क्या लेता था कि अब मैं वीडियो देख लूँ। मेरे पास ऑप्शन मैं ऐसा ठे- रखता नहीं था कि मैं अब बोर हो गया तो बाहर घूमना जाऊँ, नहीं, दोस्तों से बात करूँ, नहीं।
हम्म।
मैं वीडियो देख के बोर हो गया तो मैं डायरेक्ट टेस्ट सॉल्व करने के लिए बैठता था। वो हो गया तो बाद में हम ग्रुप डिस्कशन के लिए बैठते थे बच्चे। और शाम को जब सीनियर आते थे ना, तो अ, मैं कितने भी डाउट रहने दो, सिली भी डाउट रहने दो, उनको पूछता था, चाहे मेरा इंसल्ट क्यों ना हो जाए। हाँ सर।
समझ रहा हूँ, ये काफी अच्छी चीजें हैं भाई, है ना। और इसी अच्छी चीजों के कारण हो आप यहाँ पर बातचीत कर रहे हैं अपन।
हाँ सर। हाँ सर।
तो सर।
काफी सही है भाई। ये कुछ आदतें जो आई थिंक सब में होनी चाहिए।
हाँ सर।
एक तो ये वाली आदतें जो इन्होंने बताई है कि भाई ऑप्शन रखो, अगर एक चीज से बोर हो रही है, जैसे मैं हमेशा तैयारी के दौरान भी कहता हूँ या कि भाई आप पूरे दिन अगर रिवीजन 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 करते करते रह रहे हो तो थोड़ी देर क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो ताकि डाइवर्ट हो जाए मन थोड़ा, दो तीन ऑप्शन में बांट लो अपने आप को। अगर बुक पढ़ रहे हो, जैसे कितनी अच्छी बात है कि अगर बुक पढ़ते हुए हो गया तो अ, कोई नोट्स पढ़ लिए या यूट्यूब पे कुछ देख लिया। देखना चाहो तो यूट्यूब पे भाई आज के टाइम पे I think A to Z आप कोई भी चैप्टर उठा लो सब मिल जाएगा।
हाँ सर।
अगर किसी के मन में अगर है तो वो सब कुछ अवेलेबल है देखा जाए तो।
हाँ सर। और सर एक और एक बात, मैंने अ, सर मैं भी सोशल मीडिया का बहुत एडिक्टेड था।
अच्छा।
व्हाट्सअप, इंस्टा <laughs> पूरा दिन स्क्रॉल करते रहता था। लेकिन जब से मैं इधर आया ना, तो मेरे सीनियर वगैरह मुझे ऐसा टॉन्ट मारते थे कि, तो मैंने एक कंटिन्यूअसली तीन तीन से चार महीने तक पेपर के पहले टोटल इंस्टा व्हाट्सअप बंद रखा था सर।
अच्छा। हम्म। ये तो काफी, ये आपके लिए क्या मतलब आधी जनता ऐसे बौखला जाएगी अभी कि अरे यार ये क्या कर दिया।
ये मैं मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। <laughs>
ये तो देखो सुनने में आसान लग रहा होगा कि कर देंगे, पर करने जाओ ना।
हाँ सर। नहीं नहीं सर। हाँ सर। <laughs>
मैं भी कर देता था। मैं इंस्टा अनइंस्टॉल करके क्रोम से इंस्टा चला रहा होता था, मगर चला रहा <laughs> तो वो हो जाती थी गड़बड़े।
नहीं सर, मैं कभी कभी देखता था दोस्तों के मोबाइल में, कभी कभी देखता, लेकिन नहीं मेरे मोबाइल में नहीं ओपन करता था, क्योंकि सर अपन पाँच मिनट भी अगर देखे ना, तो अपना माइंड एक घंटा तक मेरे ख्याल से सोचता है उस बारे में कि शायद ऐसा होता।
बट ये बढ़िया है भाई। हम्म। नहीं, कहीं ना कहीं रहता है, कहीं ना कहीं रहता है।
हाँ। मैंने अ, बाहर के कोई विचार भी नहीं आने दे मेरी तरफ।
हाँ।
तो मैं सोशल मीडिया के, का बच्चों का सलाह देना चाहूँगा कि सोशल मीडिया से वही पूरा टाइम खा, खाता है अपना। सिलेबस तो छोटा है, वो हो जाएगा, लेकिन डाइवर्ट नहीं होना है।
हाँ, खाता है भाई। तो फिर फि, फिजिकल केमिस्ट्री का क्या विचार है? कभी पढ़ना है या वह छोड़ ही दिया है हमेशा के लिए, या अभी स्टार्ट करोगे कुछ?
नहीं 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 सर। नहीं सर, फिजिकल केमिस्ट्री की वजह से मेरा एक बार इंसल्ट हो गया। मैं एक बच्चे को बो- एक जगह पे बोला कि मेरा स्कोर नेट का इतना आ रहा है, तो उन्होंने बोले ठीक है, तो हमारा एक अ, बेटा है, उ- उसका जेडब्ल्यू को फिजिकल वीक है, तो उनको बताओ कोई क्वेश्चन।
हाँ। हम्म।
तो वहाँ पे मैं शांत बैठ गया। नहीं यार, मेरा तो JRF है और मैं फिजिकल नहीं पढ़ा सकता, लेकिन सर मुझे फिजिकल भी कवर करने का है, मुझे केमिस्ट्री का नॉलेज तो गेन करने का है।
हाँ, करो भाई। मैं भी, हाँ, मैं उस टाइम भी कहना चाहता था ये, पर उस टाइम आपकी जर्नी थी। पर पढ़ो एक बारी सब पढ़ो, क्योंकि आप एक बहुत अच्छे लेवल के मास्टर माने जाओगे अगर आप इतना बड़ा स्कोर कर रहे हो।
हाँ सर।
आप एक बहुत अच्छे लेवल के केमिस्ट्री पर्सन माने जाओगे कि जिसका बहुत लोगों से आगे थोड़ा सा, तो उससे एक्सपेक्टेशन आपकी भी खुद से होगी और लोगों की भी होगी कि आपको चीजें आती हो।
हाँ सर।
लोगों की छोड़ो, आपको थोड़ी सी होगी कि आपको एरिया वाइज सब चीजें पता हो। तो बीच बीच में आप देखो, बिना बिना प्रेशर के पढ़ने का भी मजा अलग है, उसका भी मजा लेकर देखो।
हाँ सर। हाँ सर।
तो अपना एक टारगेट रख लो भाई फिजिकल का। आगे का क्या प्लान है आपका?
नहीं सर।
सर आगे तो यही मैं महाराष्ट्र में रहता हूँ तो अ, पुणे में आईसर और एनसीएल में ज्वाइन करना चाहता हूँ।
हम्म। पीएचडी।
हाँ, पीएचडी सर।
एनसीएल में है भाई, अपने स्टूडेंट भी हैं और अपने दोस्त भी हैं, तो आप जाओगे तो आपको अ, जरूर।
हाँ सर।
आईसर में भी है एक दोस्त अ, तो आपको जाएँगे तो आप कांटेक्ट कर लेना, हेल्प हो जाएगी थोड़ी बहुत।
अच्छा सर।
बस इनिशियल डेज में हेल्प चाहिए होती है, बाकी तो कोई ऐसा सच बाद में अ, सब।
वही सर। हाँ सर।
हाँ, बाकी अच्छा है। और भी किसी भी तरीके से आपको कभी भी ज़रूरत पड़े तो आप कांटेक्ट कर सकते हो, अ, आपको हेल्प कर देंगे, है ना।
हाँ सर।
जो भी मेरे कॉन्टेक्ट्स वगैरह छोटे मोटे जो भी होंगे वहाँ पर, जहाँ- जिस भी जगह आपको पीएचडी वगैरह करनी है, ताकि आपको थोड़ा सा फैमिलियर हो जाए, थोड़ा सा सोच के आराम से अ, समय लेके डिसीजन लेना, क्योंकि पाँच साल का है तो कहाँ जा रहे हो, किस गाइड के अंडर जा रहे हो, थोड़ा सा आराम से देख कर लेना।
ठीक है सर।
इतना अच्छा आपका स्कोर है तो आप अच्छा लाइफ में जरूर बेहतरीन कर जाओगे, क्योंकि देखो मेहनती आदमी जो होता है, जो खुद से बढ़कर इतना कर गया, तो वो डेफिनेटली आगे अच्छा कर ही जाएगा।
हाँ सर।
बहुत सारा भाई आपको अ, बधाई है, और बहुत बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, क्योंकि वो बातें जो अक्सर हम भी बताते हैं क्लासेस में, और वो बातें आपने भी बताई, जो छोटी छोटी बातें, वो बहुत अच्छी थी, है ना। मज़ा आया।
हाँ सर।
थैंक यू सो मच।
हाँ सर।
अपना ध्यान रखिएगा।
थैंक यू सर। जरूर सर।
ठीक है, थैंक यू सो मच।